नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपकमिंग प्रोजेक्ट जो कमिंग सून अभी आने वाला है High-rise Projects द्वारका Express के उपर तो दोस्तों बहुत सारे customers की calls है हमारे जो subscriber हैं उन्होंने काफी हमें पूछा है किसर इस project के बारे में ठोड़ा हार detailed video बनाए तो आज हम इस video के अंदर दोस्तों proper तरिके से आपको इस upcoming project के बारे में बताने वारे हैं लेकिन सबसे पहले दोस्तों अगर आप channel के पहली बार हैं तो channel को जिरूँ सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यहाँ पे दो से तीन ऐसे प्रोजेक्ट आने वाले हैं, जो सेम टिकट साइज के हैं, बस थोड़ अबर ऊपर नीच है, तो सभी प्रोजेक्ट अथे आ रहे हैं, तो हम उनके कंपेरीजन वीडियो जिहां पर अभी रैरी करने वाले हैं, तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बात कर के साथ, लेकिन complete नहीं कर सकते, तो हम बात करेंगे, signature global अपना जो पहला project है, जो पहला ही project जो लगजरी के अंदर ने के आ रहा है, वो 37D sector के अंदर ने के आ रहा है, तो ये बेंग उन दोर का एक्स्ट्रेक्शिय के ऊपर पड़ता है, एक हम इस से आगे एक वीडियो बना negative point भी है, जो I think आपके मन में भी आ रहे होगे, उनको भी हम वहापे next video में resolve करेंगे, तो 37D में ये इनका पहला ही project है, ठीक है, और इस project के आजपास की अगर जेंटरी की बात करें, तो इनका है खुद का ही दीन दियाल का low-rise का project है, और low-rise के project मदर दीन दियाल का, यानि द यारों फ्लोरों का या उस project का आप बहुत अच्छा review, वहाँ पे आपको देखने को मिला था, जब इन्होंने launch किया रहा है, अच्छा का सा reselling value वहाँ पे है, और project भी अच्छा का से बिग गया था, क्योंकि demand की, उसके बाद दीन दियाल जैसे बंद हुआ, तो वहाँ पे demand और ज्यादा बन गई है, जैसे ग्लोबल सीटी की जो announcement हो रही है, बार बार, तो लोग क्या कर रहे हैं, कि ग्लोबल सीटी के आजपास की जो property है, उसके प्रती इंटरेस्ट थोड़ा हाँ ज्यादा सो कर रहे हैं, तो low rise के अंदर इसलिए जा रहे हैं, क्योंकि लोगों का जो budget है, वो वहीं पे set हो रहा है, और luxury project हो का जो concept है, वो size भी बढ़ा रहा है, और price भी ज्यादा आ रहे हैं, तो इसलिए low rise के जो township है, वहाँ पे लोग तोड़ा सा ज्यादा आने लग गए है, resell वहाँ पे try कर रहे हैं, कि सब को पता है कि आगे जाके तो ये property यां और म प्रस्ता से Creed के ही वहाँ पे दीन ज्याल बनाया, उसके बाद luxury है, पहले इनोंने millennia 4 वहाँ पे जो affordable project था, वो बना था, उससे पहले इनोंने वहाँ पे millennia 1, millennia 2, millennia 3, ये 3 project signature ने वहाँ पे affordable के बनाई हुए है, तो 37D में ही signature के बहुत सारे project है, इनोंने affordable का concept वहाँ पे ल लोंज किये थे, signature global ने दो mid segment के low rise के project वहाँ पे लोंज किये गई है, लेकिन अभी इनका ये पहला luxury project आ रहा है, लम्चम इसकी अगर land parcel की बात करें, क्योंकि license आ गया है, तो 16.69 एकड़ इनका total land parcel आता है, total land parcel की अगर हम बात करें, जो total land है, वो 16.69 एकड़ की land parcel है, ठीक ह दोस्तों, इस 69 एकड़ इसके अंदर, जो total हम 17 एकड़ मांग सकते हैं, माल लीजिए आपका ये land parcel है, ठीक है, कुछ इस तरीके का, ठीक है दोस्तों, और यहां से ये है दवार का experience है, जैस्ट ये आपको समझाने के तरीके से मैं बता रहा हूँ, आप जैसे की दौर ली फ फ्लाई वरक्त से ऐसे जाते है, ठीक है, यहां पर एक पुलिस चोकी बने हुई है, और फिर ये राम परस्ता सिटी की से अंदर से चला जाता है, और यहां से एक नाला है ऐसे, और यहां से राम परस्ता की सिटी का एक यहां पर हाई राइज है, राम परस्ता के तो इसके इंदर चला गया उसके बाद यहां पे सिगनेश्टर की जो निलेनिया फोर है उसका यह प्रोजेक्ट है जो की अफोरेबल है ठीक है यह इनका फोरेबल है साइब वो है लोराइज के प्रोजेक्ट ठीक है जो दीन दियाल की है तो यह वाली जो साइट है यह टोटल है 17 एकर की साइट यहां पर तो अभी इसमें एक तो यह है कि यह 24 मिटर रोड से यहां से एंट्री है इसके उसके बाद एक रोड और आना है जो बीच ओ बीच जाएगा इस इसके बगल से 24 मिटर रोड है ऐसे फिर 24 मिटर रोड है और पीछे फिर 24 तो नवराज की जो साइट है वो थ्री साइड ओपन साइड है तो इसके बीच में यह जो दो पार्ट बने हुए तो यह जो साइट है आप मान सकते हो को रिजामपल हो सकता यह शाड़े आख एक तो यह दूँ पार्ट में है और दोनों पार्टों में जो कलब हाउस है वह आपका अलग अलग आएगा तो इनकी जो अमनेटीज है वो भी अलग होंगी यह फेश वाइज में होंगे फेश वान फेश टू इस ट्राइब से लेकिन अलोंच एक साथ होने है दोनों फेश दो पोडियम कार पार्किंग आग के टाइम सीट्म आ गया तो अब ही प्रोजेक्टों के अंदर तो मुस्टली हो सकता है इसके अंदर भी पोडियम कार पार्किंग हो और बेसमेंट और हैमिटी जैंट्री वह तोड़ी सी बदलने लग दिए लेकिन दोस्तों मेरा सवाल है यह यह पहले दे पाए थे यह स्वाल है दूसरा यह कि अभी तक इनका पहला एक्स्पिरेंस होगे देखो अफूरेबल तो कोई भी बना सकता है जितने भी अफूरेबल प्रोपर्टी बनाई है जो डवलोपर थे सारे के सारे न्यू ब्रेंड डवलोपर थे कोई भी एक्सपिरेंस वाला नहीं था सनसीटी था सिरफ ठीक है सनसीटी इन्हें पहले प्रोपर्टी बना रखे थी उसके बाद पीरामीड आ था पीरामीड ने भी अपना आपोड़ेबल से सुरुआते सिगने भी नहीं था बाकी तो जो नए आए कुछ बनाए जैसे HCBS हो गया और भी माहिरा का आप जानते ही हैं तो सब्सक्राइब से किया था ठीक है तो लो राइज में भी कोई ज्यादा मेजर लगता नहीं है लो राइज जल्दी बन लेकिन सबसे मेजर जो पार्ड लगता है वो हाई-RIS के अंदर लगता है और हाई-RIS के अंदर ही पता चलता है एक्ट्व में चेंदर क्वालिटी क्या रहेगी दिलिवरी डिट में रहेगे आपकी प्रोपर्टी की मेंटेन करना यह सब किसरीकिका रहने वाला है तो यहां पे इसका contractor को लेके बड़ा हो सकते क्योंकि सुनने में आया कि इंटरनेशनल लेवल का यहां पर contractor लेके आएंगे ठीक है एक जो प्रोजेक्ट है जो signature global अभी यहां start करने वाला है उसके बाद ही इनकी कुछ और land पार्चल है वहां भी यह try कर रहे हैं कि आगे इस phase के बाद आगे प्रोजेक्ट है यह अच्छा प्रोजेक्ट है और साथ की साथ मैं का हुगा कि आप जब यह दिखने जा रहे हो signature global का अच्छा प्रोजेक्ट है अच्छा है कि market के अंदर काम कर रहा है ताइन पर delivery है और construction आप जानते हैं कि उल्ड़ी प्रोजेक्ट बन रहे हैं किसी साथ क प्रोजेक्ट है और आपकी जो ग्लोबल सीटी है वो निर्वाई में आनी है अगर मैं इस पार्ट से जो 37D के इस साइड जो हाई राई जा रही है मैं इस साइड की बात करो 37D के इस साइड यहां पर सारी की सारी old development देखने को मिलेंगी पुरानी property मिलेंगी सक मिलेंगे किसी दिन आपको मैप समझाओंगा उसको तो थोड़ा और के लेटी से आप समझ जाओगे तो यह जो चीजे हैं दोस्तों अभी अगर इस बजट में देखोगे तो गुरगाओं आप थोड़ा ट्राइ करोगे एक एड़ोर है जो थोड़ा बहुत ठीक में है उसक लिए रही चैंटनी दियालम ने जो प्रोजेक्ट रूंच किया उसमें तुरंट एवाई क्या भी कंसेप्त आया था कि जढ़ा तर कर्शमर है वो नहीं कर पाए थे तो उसके बाद यहां पर क्रीशो मीं भी आ रहा है उसके बाद यहां पे अडानी भी आ रहा है यहां पर नवराज है वो ट्राइ कर रहा है उसके बाद और भी इदर जो राम प्रस्ता का लेंड पार्चल इदर कापी पड़ा है उसके बारे में कुछ और न्यूस चल रही है तो हो सकता है वहां भी कोई बड़ापन अरिया पे आ सकता है तो इसलिए जो ये वाला जो एरिया है अब यह उभर के आने वाला है, वैसे 37D जो सेक्टर है, उस सबसे पुराना सेक्टर है, 37C, 37D, यह सबसे पुराने सेक्टर हैं, और सबसे पहले, mostly उस एरिया की अगर बात हो, तो उनी सेक्टरों के अंदर डवलोमेंट होई थी, तो राज सबसे बैक्वर्ड जो सेक्टर वही पुरा सकता है, कि जी वहां पे तो नाले का है, मैंने नाले के उपने लेक्ट वीडियो बनाई हुआ है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिशन ने मिल जाएगा, उस नाले को क्या कर दिया है, जो सेक्टर 90 और गलोबल सीटी के अंदर से जो नाला आ रहा है, वो तो पुर्पटी के बगल से उत्तव आ रहा है, उसको कवर्ड कर दिया जाएगा, क्योंकि उसका फेस्वन को कवर्ड कर दिया गया है, और अभी कुछ टाइम पहले ही न्यूज आगी थी, उसको दो हजार पच्छिस तक जीम बिये प्रोपर कवर्ड कर देगा, अगर नाले के परती कोई कंफ्यूजिंग है, आपके बही नाला है तो नहीं जा सकते, तो आप उसके बारे में मंसुद होते हो, आप प्रोपर्टी बाई कर सकते हो, क्योंकि वो जल्द दो हजार पच्छिस या उससे आगे क्योंकि प्रोपर्टी को चार से पांक साल लगेंगे आपके, और हाई राइस है, हो सकता उससे ज्यादा भी, तो आपको प्रोपर्टी जब तक मिलेगी हाई राइस की, उस टाइम तक आपको आज पास कोई भी नाला नहीं दिखाए देगा, और वहाँ पे mostly जो प्रोजेक्ट हैं वो आपको वहाँ पे delivered दिखेंगे, लोग रहते हुए नजर आएंगे, और Global City का जो काम है, वहाँ पे IT, जो employment है, वो mostly वहाँ पे set हो चुका होगा और आप भी चुका होगा, तो दोस्तों, Signature Global के regarding कुछ और भी हैं, इसमें कुछ चीज़े हैं बताने वाली, तो आप उसके regarding में जैसे की Ray, T.Y. वगरा कैसे करना है, किस टाइप क ज़्यादा आ सकते हैं, और में भी अगर ज़्यादा आगे, तो signature की, तो habit है की हो सकता है, वो draw से आपको allotment करें, तो payment plan मगरा है, इस सब जानने के लिए आप contact कर सकते हैं, मिल सकते हैं, थैंक्यों दोस्तों.